आप सभी का स्वागत है आज की ताज़क खबरों के साथ मैं नाच पुरेशी आज हम बात करेंगे जीला वाला घट के अंतरगत तैसिल खैर लांजी की तेज गती से आ रही कार किराना दुकान में जागुसी दुकानदार सहित दो गिरायकों की मौके पर हुई मौत घटना इस्तल से वहां चालाग फरार मामला ग्राम पंचैत सालोट पार का खैर लांजी तैसिल एवं प्रामपाईली थाना छेतर के अंतरगत ग्राम पंचैत सेलोट पार में 26 जुन को रातरी आठ तीस बजे साकडी की ओर से तेज रप्तार से आ रही इको इस्पोर्ट कार सेलोट पार के मंदिर चौक पर इस्तित किराना दुकान में जागुसी कार की टकर से पूरी किरान दुकान टूड गयी एवं वहान चालक फरार हो गया किरान दुकान में उपस्तित दुकान संचालक कुल्दिप कल्यारे उम्र 24 सही audio गिराई को मनिक राम दांधरे उम्र पैतिषवर्ष एवं असोक दांधरे उम्र पैतिस वर्थ तीन लोगों की पुलिस बल घटना इस्तल पर पहुच गया रामपाइली थाना पुलिस द्वारा तीनों सव को अपने कबजें में लेकर मर्ग कायम कर जाज में लेकर आज 27 जुन को 10 बजे खैरलांजी के सव ग्रह में तीनों म्रतकों का डाक्टर द्वारा पोश्ट माडम कर सव परीजनों को सव दिया गया उप्त मामले की जाज रामपाइली थाने के S.I. स्री राजकुमार खटिक के द्वारा की जा रही है सर्पंच जी जो आपके ग्राम सेलवर्ट पार का जो मामला अभी आया देखने में जो पियम के लिए बाड़ी आई थी क्या मामला है ये पुरा ये मामला है कल सवा अगरी थी तो दुगान में गाड़ी सुस्टाकड़ी चरप से आ रही थी तर्मीं से लेके गाड़ी को सिखी नहीं जाठी ये जो दो लोग थे ये सामन ले रहे थे नहीं जो जो असो का और मानी जो सामन खेकी नहीं कहते इनको किच्छे जैसे इदर का मुधा तो सीबे मारा तो उसके दुगान के अंजरी गाड़ी तो तीनो इसपाल पे दबुग तो ये जो चतिग्रस्त और जो ये अभी जो मामला हुआ है मतलब जो बाड़ी आए थी ये वहीं के सेलोट पार के निवास है है अच्छे दुजार बीस है ग्राम बाईली थाना चेतर अंतरगत ग्राम सेलवट पार में एक एको स्पोर्ट्स कार ने अंत्याद एक तेज गती में लापरवाई गुर्वर गान चड़ा ते लिए एक घर में गुश गया तुकान में गुश गया कुल्दीब कले आरे करके इस लिक्नी की दुकान थी उस ब्रॉष पर अपरा मर्क कायम है और आपरास का प्रॉष को परन अग्सान है चालक का पता नहीं चालक भाग गया तब आखना का तरे वहां नहें हमारे छेत्र नत्रज पर फाना शेत्रंत देंडरा का वहां और ने रिए सटेशन के आधार पाता किया फिजित दुन दरा के पराद पंजी बद्द की अगया है, विजाच में सुख दूइचना है.